हेलो फ्रेंड्स आप सब भी कैसे हैं मुमीद करता हूँ सब भी ठीक होंगे सो यहां फ्रेंड्स में डिसकस करने माले के इंपॉर्टेंट टॉपिक है बारे में जिसका टाइटल है हाव तो रजीस्टर कस्टम राउट फाइल्स इंसाइट लावर 11 बिल्क्ल माले लेके सी अप्लिकेशनमें ऑगर एक सच्छा राउट फाइल्स हैं तो कैसे रजीस्टर करें अप्लिकेशनमें हैं ताकि वे और सखी तरिके से वर्क करेश अब यहां जानते हैं हमारे's वर्जमबर 11 में दो ही फाइल्स होते हैं तो उन फाइल को कैसे अटाज करें अपने अप्लिकेशन के साथ ताकि वो सही तरहें से वर्क कर सकें इसी टॉपिक को हम इस वीडियो में डिसक्स करने वाले हैं इसे पहले चोटी से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए हो सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आपके सब्सक्राइब करने से मुझे प्यार और चैनल को सपोर्ट मिलता है तो यहां फ्रेंज इस वीडियो कौन साथ को स्टार्ट करने के पहले अगर थोड़ा समझ लें कि इस वीडियो हम क्या कैची है सीखने वाले हैं तो first after installation अगर आप जाओगे version 11 के start-up में तो देखोगे inside this routes folder we have only two files called console.php and web.php एक समय के लिए मालने कि यह जो application जो हम देख वा रहे हैं यह काफी बड़ा project है like e-commerce website अब जैसे कि हम जानते e-commerce website तो हमारे पास काफी सारे panels होते हैं like एक admin panel होगा एक seller panel seller panel और एक होगा let's say customer panel अब यहां पर हम बात करें इनके routes के बारे में तो add in panel के case में let's say we have means 120 routes 120 और यहां उने वाला let's say 70 routes और यहां उने वाला let's say 30 routes तो कुल मिलाकर देखें तो यह उने वाले 220 routes तो अगर यहां देखें अगर इन सारे routes को हम register के इस single file में call web.php तो friends just assume कि यह file की जो length होगी वो कितनी बड़ी होगी क्योंकि हमने सारे routes को configure किया inside single file called web.php तो हमारे पास better solution क्या better solution यह है कि इस वाले पैनले के लिए हम create करें admin.php separate route file इस वाले के लिए हम create करें seller.php separate route और यहां create करें call customer.php अब यहां पर इन custom route files को create करने के बाद हम store करने वालें inside this routes folder but friends इनको place करने के साथ यह work नहीं करने वाले तो सही तरिके से सारे routes means work करें जो हमने create किया है तो क्या करना होगा इन files की config को साथ करना होगा हमारे इस application के साथ ताकि इस application को हम यह inform कर सके कि हमारे पास three more different route files और उनको attach करने के साथ हमें उनके साथ काम करना है अब application को कैसे instruct करेंगे about these new files तो उसके लिए first हमारे पास जो first option है हम जाएंगा web.php में और यहां जाने के बाद first हम create कर लेते हैं अपने इस routes folder के अंदर उन files को let's create a file call admin.php then हम create करेंगे एक और let's say seller.php साथ ही साथ कुछ controllers create कर लेते हैं ताकि उनके अंदर हम कुछ routes create कर सके चलते हैं टर्मिनल पे stop करते हैं PHP spark sorry PHP addition make controller और यह उने वाला है let's say admin controller first controller हमने create कर लिया PHP addition make controller and this time it will be let's say seller controller हमने create कर लिया developments above office start कर देते हैं started अब यहां जाएंगे जाएंगे app folder के अंदर htp के अंदर controllers के अंदर and here we have admin controller so for आफर से कुछ methods create कर लेते हैं so let's say index method public function index और यहां let's say eco with an h1 tag with an h1 tag admin index इसी तरहे से मैं method को copy कर लूँँगा एक और बार हम paste कर देते हैं and this time let's say this is for add method so here add अब यहां देन हम जाएंगे seller controller के अंदर अफट आफट से कुछ और methods create कर लेते हैं यह time save करने के लिए हम same pattern code को copy कर लेंगे और यहां फेंट पेस्ट कर देंगे and this time this is for seller अब यहां next सारे controllers को start करने के बाद चलते हैं admin.php और create करते हैं of admin controller वहां friends हम यूज करेंगे admin prefix साथ ही साथ वह हमारा url यहां कह सकते हैं route तो यहां क्या करेंगे route scope resolution operator prefix method and let's pass admin अब यहां जाएंगे then होने वाला एक group create करेंगे और इसके अंदर हम define करें callback function और इस callback function के अंदर हम सारे routes को place करेंगे जो हमारी admin controller के होने वाले हैं so out होंगे scope resolution operator get method and first let's say of landing page उसके बाद हम जाएंगे अपने admin controller के अंदर जिसे import करना है first so use admin controller import करने के बाद यहां जाएंगे it will be admin controller और admin controller से हम call करेंगे index method इसी तरीके से हम इसे copy कर लेते हैं paste करेंगे and the second route of admin will be let's add और यहां जाने के बाद हम call करेंगे add method so same pattern में हम code करने वाले inside seller.php तो first हम इसे copy कर लेते हैं copy करने बाद यहां जाएंगे php tag import कर लिया और यहां भी में use करने वाले prefix concept को let's say seller और यहां होने वाले हमारे route then क्या होगा यह होने वाला है scope resolution operator हम call करेंगे prefix method और यहां pass करेंगे seller के name से then use करेंगे group method और यहां define करेंगे callback function callback function और यहां होने वाला है route scope resolution operator get method first of landing page of seller panel और यहां होने वाला है seller controller so first import कर लेते हैं so use seller controller import कर लिया अब यहां जाने के बाद यह होने वाला है seller controller और इसके अंदर से call करेंगे index method में से copy कर लेते हैं paste करेंगे the next dot we have of seller call add and add तो successfully हमने दो controllers को create किया साथ ही साथ उनको साथ किया inside this admin.php and seller.php अब यहां परेंगे सारे changes को save करने के बाद चलते हैं browser पे और यहां करते होने testing अगर हम type करें forward slash admin तो देख पाएंगे 404 not found तो इसका मतलब जैसे कि हम जानते हैं routes को create किया अगर हमारे पास कोई custom route file है तो first हमें attach करना होगा अपने swap.php के साथ ताकि हम उन files को read कर सकें तो यहां friends हम discuss करने वाले method number one to work with custom route files so method number one और यहां क्या करने वाले हम use करेंगे route scope position operator और होने वाला group method अब यहां पर जैसे कि हम जानते किसी वी route के साथ हमारे पास काफे सारे attributes होते हैं जैसे कि कोई prefix रखना हो या कोई name space हो या कोई middle way हो यहां हमारे पास सारे parameters blank होने वाले हैं और यहां then हम pass के callback function remember अगर हमारे पास यह सारे routes होते हैं इसी web.php में हम क्या करते हैं इन सभी routes को define करते हैं अपने callback function के अंदर यहां हमारे पास separate files हैं तो क्या करेंगे हम इससे remove करेंगे remove करने के बाद हम use करने वारे base path helper function और यहां pass करेंगे routes folder and admin.php तो यहां basically हमने क्या किया हमारे पास एक set of routes है inside this admin.php and we are returning these routes by the help of this path अब यहां save करने के बाद चलेंगे browser पे reload करेंगे तो देख पाएं admin index now it is working अगर हम यहां type करने admin के बाद आद देख पाएंगे it is also working but वहां हमारे यहां type करने वहां हमारे यहां type करने seller I mean sorry spelling mistake seller तो देख पाएंगे it is not working तो करना क्या अटाच करना है तो अटाच करने के लिए यहां जाएंगे route इसको दिशन ऑपरेटर group method और यहां ओने वाला base path helper function और उस वाले फाइल को हमा अटाच करने वाले from routes folder and here we have called seller.php save करने कबाएं चलेंगे browser पे रिलोड करेंगे तो देख पाएंगे it is also working तो यहां friends this is the concept of method no.1 की जहां मने method no.1 concept को यूज करेंगे अपने custom route files को अटाच किया है अपने swap.php के साथ अब देखते method no.2 तो वहां क्या करने वाला हूं मैं इन सभी को मैं comment कर दूंगा comment करने बाद वापे से रिलोड करते हैं तो देख पाएंगे it is not working एक और बात फर्समें से एंड कमेंट करते हैं महां लेते हैं आपके पास इन राउट के लिए को मिडल वेर है जो काम करने वाला है तो क्या करना है यह जो syntax होगा कुछ इस तरह के से होगा I think आपको आपको आलरी पता होगा जैसे यहां हमें यूज करेंगे middleware यह हमारे पास होने वाला middleware name यहां होने वाला group method और यहां exactly हम रहरे से चाल करेंगे call base path यहां होने वाला routes के अंदर से admin.php यहां पर अब हम इसे रिमूव कर देते हैं, रिमूव करने के बाद मैठर नमबर 1 हमने कमेंट कर दिया है अगें रिलोड करें, अब जाने वाले हैं, जो कि देखेंगे मैठर नमबर 2, मैठर नमबर 3, जो कि होने वाले हमारे बेस्ट ऑप्शिंस तो एड इस कस्टम रॉट फाइल इंसाइड इस फर्स नमबर 11 अप्रिकेशन, तो यहां फ्रेंस उन कौन साफ को सीखने के लिए हम ज सो उसिंग, क्लोजर फंक्शन और सेम पाटर्न में, जिस पाटर्न में हमने यहां अटाच किया तो अपने वेव.vh में सेम कौन साफ हम यहां यूज करने वाले हैं, तो कैसे करेंगे, सेंप्ली राउट, इसको प्रेशन ऑपरेटर, एक और बात, इस वाले राउट क्लास क यूज करने के पहले, अगर आप देखोगे, इस दस नाट एकसे, सबसे पहले हम इस दो इंपोर्ट करना होगा, तो इंपोर्ट कैसे करेंगे, या तो अभी यहीं से से कॉपी कर लेते हैं, या सिंप्ली हम यहां जाने के बाद, यूज एलिमिनेट, एलिमिनेट, देर आम यूज यूज जाएंगे, यूज यूज फोल्डर के लिटेख पर जाएंगे, यूज विंदा विंदी यहां फैंड ऐसे इंपोर्ट करने पाद चलेंगे, शुज से खलेंगे, जो मन आच किया था इंसाप्ड विट.भी जए को यहां यहां इस यूज पोल्स फॉंक्शन इसी तरहे से this is for seller panel initially हम देख पाएंगे 404 not found but यहां जाने के बाद अगर यूज करें group method, blank array और यहां उने वाला base path और इस base path के अंदर से attach करने वाले routes folder के अंदर से seller.vhp सब्सक्राइब करते हैं ब्राउसर पर जाएंगे रिलोट करेंगे तो देख पाएंगे now it is also working अब मालेत इन routes के उपर हमारे पास को middleware है जो हमने apply किया हुआ है तो simply आप वो क्या करना है जैसे for example for this admin dot page हम यहां जाएंगे और add करेंगे middleware और यहां उसे use कर लेंगे तो simply this is the method no.2 to attach our custom route files inside this level version 11 application अब यहां friends हमारे पास same pattern में हमारे पास तीसरा option है बत वहां use करेंगे then closer block same pattern में जैसे हमने use करेंगे using keyword के साथ अब यहां use करेंगे then keyword के साथ अब यहां फिलाल हम save करेंगे reload करें तो देख पाएंगे 404 404 not working अब हमें इसे inform करना तो simply हम यहां जाएंगे first इसे इंपोर्ट करेंगे import करने के बाद इसको बिश्यों operator same pattern में code होने माला call base path और यहां होगा routes folder के अंदर से admin.php save करेंगे browser पर जाएंगे reload करेंगे now it is working तो यहां सब्सक्राइब करके पेस्ट कर दूं this time this is for seller save करेंगे reload करेंगे now it is also working so you have friends this video में देखा कि अगर हमारे पास एक बहुत बड़ी website है एक बहुत बड़ा project है जहां हमारे पास काफे सारे routes है तो उन routes को बहतर होगा separate कर ले in separate different different route files और उनको सही तरह करने का जो process है चुन methods है हमने सारे methods को देखा इस वीडियो so मेरी opinion से यह जो second method देखा और यह third method देखा these are most important आप avoid करो इन files को link करने का inside this web.php आपको यूज करना concept of app.php ताके सारे के सारे routes को बिल्कुल standard की तरह जैसे के हम देख सकते हैं यहां इन्होंने पहले से attach किया web.php साथ यह साथ console.php from routes folder so आपके पास यह हमारे पास एक option है जहां हम use कर सकते हैं using closer यह then closer to attach our custom route files so friends I hope यह video का जो concept था वो काफे informative और important था so please like करें, comment करें, channel को subscribe करें हम मिल तेक्ष यह आमेजिग वीडियो में so for this video session guys thank you for watching and have a great day